इस वक्त दहरादून से एक बड़ी खबर सामने आ रही है सावन महीने के चलते दिल्ली की और से कुछ कावडिये बाईक पर गंगा जुल्ले ने हरिद्वार जा रहे थे जैसे ही वो बाईपास के पास पहुचे तो एक डंपर नेक बाईक पर सवार दो कावडियों को टक्कर मार दी जिससे कि बाईक पर सवार दोनों कावडियों की मौके पर ही मौत हो गई जी हाँ दोनों कावडियों की जो हरिद्वा जा रहे थे गंगा जल्ले ने उनकी मौक पर ही मौत हो गई और एक कावडिया गंभी रूप से घायल हो गया है आपको बता दे गुसाए कावडियों ने कार में आग लगा दी और कार को भस्म कर दिया बाइपास पर जाम लगाते हुए कावडियों ने हंगामा करना शुरू कर दिया इसकी खबर मृतिकों के परिजनों को सूचित किया गया और सूचना पर पहुची पुलिस और फायर ब्रिकेड की तीम ने आग को बुजाया इस मामले की पूरी छान बेन पुलिस कर रही है